जय हिंद। New study 24 में आप सभी का स्वागत है। मैं आज के वीडियो में मगध के बारे में चर्चा करने वाला हूं। इससे जस्ट पिछले वीडियो में हम लोग महाजनपद के बारे में विस्तारपूर्वक चर्चा किए थे और उसमें देखे थे कि मगध सबसे शक्तिशाली जनपद के रूप में उभर कर सामने आया। तो आज जानते हैं मगध सबसे शक्तिशाली बन के उभरे क्यों। तो यदि इसका स्थिति हम लोग देखें तो पिछले वीडियो में ही इसका चर्चा कर दिए हैं कि मगध का आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक स्थिति सुदृढ़ होने की वजह से मगध का काफ़ी विकास हुआ और मगध अपने शक्ति को बढ़ाने लगे। यदि इससे पहले की हम लोग देखें तो पहले क्या हुए थे, मगध के अलावा जितने भी सोलह महाजनपद थे सभी महाशक्ति होने के लिए संघर्ष कर रहे थे और इसमें जो है मगध सबसे पहले उभर कर आए। तो हम लोग चलिए आज के इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो पहला हम लोग देखेंगे मगध। तो सबसे पहले देखते हैं कि मगध का चर्चा कहाँ कहाँ किया गया है। तो मगध का सबसे पहले चर्चा जो है अथर्ववेद में किया गया है और अथर्ववेद के अनुसार मगध के संस्थापक बृहद्रथ को माना जाता है। और बृहद्रथ किसके पुत्र थे? तो वसु के पुत्र थे और बृहद्रथ के जो पुत्र थे वो जरासंध जरासंध हैं। तो आप इसे समझ गए। अब हम देखते हैं कि मगध के उत्थान में कौन-कौन से वंश महत्वपूर्ण भूमिका निभाए। तो सबसे इसमें जो है चार महत्वपूर्ण वंश रहे, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश। ये सभी वंश मगध के उत्थान में अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हर्यक वंश। तो हर्यक वंश के बारे में यदि हम लोग चर्चा करें तो हर्यक वंश को क्या कहा जाता है, मगध का प्रथम वंश के रूप में जाना जाता है, क्योंकि सबसे पहले मगध में किस वंशों का शासक रहा तो वो हर्यक वंश का। हर्यक वंश को क्या कहा जाता है, पितृहंता वंश के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ पितृहंता वंश आया तो आप पितृहंता वंश का मतलब समझिए क्या होता है। पितृ का मतलब होता है पिता और हंता का मतलब होता है हत्या करने वाला। तो मतलब हर्यक वंश में जो भी शासक हुए अपने पिता को हत्या करने के पश्चात ही गद्दी पर विराजमान हुए। तो सबसे पहले यदि इसमें शासक कोई आया तो वो आया
बिंबिसार।
पाँच सौ चौवालीस बीसी से लेकर चार सौ बिरानवे बीसी तक।
बिम्बिसार।
हम लोग बीसी में देखे थे कि पीछे बीसी में काउंट क्या होता है, उल्टा काउंटिंग होता है, और इसीलिए यदि इसका मैथमेटिकल दृष्टि से देखें तो ये बावन वर्ष तक क्या किए थे, शासन चलाया। और यदि हर्यक वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है या संस्थापन किसे माना जाता है, तो को माना जाता है। और इसे एक और नाम से भी जाना जाता था, जाता है, वो है ये गौतम बुद्ध के मित्र भी थे और उनके संरक्षक भी थे। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो इसे आप ज़रूर ध्यान में रखें। और बिंदुसार जो है अपना राजधानी राजगीर में बनाया। और, और यदि इसका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में देखें तो पहली बार कोई भी श्रेणीबद्ध सैनिक जो रखे, जैस-, जैसे कि लगातार सैनिक, हम लोग पीछे के वीडियो में देखे थे कि जितने भी महाजनपद या जनपद हुए सब सैनिक आवश्यकता अनुसार रखते थे, नहीं तो सैनिक अपना दूसरा काम करते रहते थे। जब युद्ध होने की स्थिति आता था तो वो सैन्य कार्य करते थे। लेकिन हर्यक वंश ने पहली बार सैनिक रूप से सैनिक रखे और उस सैनिक को क्रमबद्ध एक रूप दिया। इसके बाद देखें तो बिंबिसार ने अपने क्षेत्र विस्तार के लिए क्या किए थे, विवाह नीति का सहारा लिया और उसने तीन शादी किए। तो पहला शादी जो किए वो कौशल के राजकुमारी महाकौशला देवी से किए, आप इसे याद रखेंगे। और उसे दहेज में क्या मिल गया, काशी, जो कि हम लोग मगध को देखे थे। यदि एक मानचित्र के माध्यम से देखें तो मगध, मगध के पश्चिम साइड क्या है, काशी है। तो जिससे अब उसे दहेज में काशी मिल गए तो क्या हुआ, उसका पश्चिम भाग में विकास हो गया। और इसके बाद जो वो किए, वो लिच्छवी के राजकुमारी चेलना से शादी किए और वहाँ से संबंध बनाने की वजह से उस क्षेत्र में भी इसका वर्चस्व हुआ। इसके बाद मद्रकुल की राजकुमारी क्षेमा से शादी किया, समझ गए। और चेलना से शादी जो किए थे तो चेलना का ही पुत्र हुआ था कौन, अजात शत्रु, और जो कि काफ़ी फेमस शासक रहे हैं। पश्चिम भाग में तो विस-, विस्तार किए काशी दहेज में मिलने की वजह से, तो उसी तरीका से अंग के जो शासक थे वो ब्रह्मदत्त थे, उसको क्या किए, हत्या कर दिए। और हत्या करने बा-, बाद अंग को किस में मिला लिए, मगध में मिला लिए। और यदि उसमें एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखा जाए तो राजवैद्य जो उनका थे जीवक, जीवक ने भी काफ़ी महत्वपूर्ण सहयोग किया था, क्योंकि जीवक ने गौतम बुद्ध जब बीमार पड़ गए थे तो उनका चिकित्सीय उपचार किसने किया था? जीवक ने किया था। और जीवक ने भी अवंती के जो नरेश थे, क्योंकि ऐसे अवंती के नरेश के बारे में देखा जाए, अवंती के बारे में देखा जाए तो बिंबिसार से हमेशा युद्ध रहा, लेकिन बाद में दोनों मित्र हो जाते हैं। और जब अवंती के नरेश को पीलिया रोग होता है, पीलिया रोग का मतलब यहाँ ये हो गया कि जिसे हम लोग सामान्य भाषा में जॉन्डिस कहते हैं, जब जॉन्डिस हो जाता है तो उनके उपचार के लिए जीवक को भेजता है और इससे और क्या होता है, इसका मित्रता में गहराई आता है। और बाद में चार सौ बिरानवे ईस्वी में बिंबिसार को क्या किए थे, उसने उनके ही पुत्र अजातशत्रु ने उनका क्या किया, हत्या कर दिया। तो आप एक क्रमबद्ध को समझ गए। इसके बाद हम लोग देखते हैं अजातशत्रु। अजातशत्रु क्या किया, अपने पिता का हत्या करने के बाद चार सौ बिरानवे ईस्वी पर सिंहासन पर बैठे और, और उसने कौशल और वैशाल, वैशाली को क्या किए, युद्ध करने के उपरांत मगध में मिला लिए। हम लोग देखें कि कौशल से इनका अच्छा संबंध था क्योंकि ननिहाल था, लेकिन ये अजातशत्रु क्या किए, उसे भी अपने अधिकार क्षेत्र में कर लिए और वैशाली के साथ युद्ध करने के उपरांत कर लिए, जिसके बाद इसका उपनाम जो है कुनिक। क्या नाम उपनाम पड़ गए, कुनिक पड़ गए। और यदि हम लोग ये देखें कि वैशाली के युद्ध में ये कौन से हथियार का प्रयोग किए थे, तो सबसे पहला जो हथियार उपयोग किया था वो, वो महाशिला कंटक नाम का हथियार उपयोग किया था और रथ मूसल नामक हथियार का उपयोग किया था। ये दो प्रकार के हथियार थे। यदि अभी के दृष्टि से देखें तो वो कोई खास हथियार नहीं होता, लेकिन उस समय के परिप्रेक्ष्य से हम लोग देखें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हथियार हो जाते हैं और जिसके वजह से वो वैशाली युद्ध में जीत प्राप्त करने के बाद वैशाली को मगध प्रांत में मिला लिया। इसके बाद ये देख लेते थे कि अवंती ने देखा यहाँ कि अजातशत्रु काफ़ी उग्र रूप ले लिए हैं, तो क्या किए, अजातशत्रु को हम पे ना आक्रमण करे इसलिए ये भी आक्रामक रूप अपना लिए। और इसी आक्रामक रूप को देखते हुए अजातशत्रु ने राजगिरी को क्या कर दिए, किलाबंदी कर दिए। यदि अजातशत्रु से कोई महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे तो सबसे पहले बौद्ध संगति का आयोजन किसने किया था, तो अजातशत्रु के टाइम में हुआ था, तो आप इसे भी याद रखिएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं उदयन। अजातशत्रु के बाद जो शासक हुए वो उदयन हुए और उदयन भी क्या किए, 460 बीसी में अपने पिता अजातशत्रु की हत्या करने के उपरांत सिंहासन पर विराजमान हुए और वो अपना जो राजधानी है वो राजधानी राजगीर से बदलकर कहाँ कर दिए, पाटलिपुत्र। और पाटलिपुत्र उस टाइम में कहाँ था, तो वो गंगा और सोन नदी के संगम स्थान। संगम स्थान हम लोग क्या किसे कहते हैं, जैसे दो जंक्शन को, जैसे कि ये सोन नदी हुआ है और ये गंगा, और ये जो मिलन स्थान होते हैं इसके जो अपर वाले भाग होते हैं, ऊपर वाले भाग होते हैं, इस, इस स्थान पर क्या किए, ये पाटलिपुत्र नामक नगर को बसाया और उस नगर का नाम रखा कुसुमपुरा उस टाइम में। और ये कुसुमपुरा का यदि हम लोग इतिहास देखें तो कुसुमपुरा का नाम बाद में पाटलिपुत्र हो गया और पाटलिपुत्र का यदि वर्तमान नाम देखें तो पटना हो गया। जो वर्तमान में पटना शहर है वो उस टाइम में कुसुमपुरा थे और कुसुमपुरा को ही अपना राजधानी बनाया। और इस वंश का यदि कोई अंतिम शासक है तो नागदर्शक, नागदर्शक है। कौन है? नागदर्शक है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, मगध को फिर से एक बार रिकॉल करते हैं। और रिकॉल में हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, मगध पढ़ रहे हैं। तो मगध में देखें कि मगध में सबसे पहला वर्णन कहाँ मिला है, तो अथर्ववेद में। इसके बाद यदि मगध के विकास में कौन-कौन से वंश महत्वपूर्ण रहे, तो चार वंश रहे, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश और मौर्य वंश। तो आज के वीडियो में हम लोग केवल हर्यक वंश के देखें तो हर्यक वंश के जो संस्थापक थे वो बिंदुसार थे और बिंदुसार जो थे गौतम बुद्ध के सन मित्र भी थे और उनके संरक्षण भी थे। साथ में वो अपने क्षेत्र विस्तार के लिए विवाह नीति अपनाए और तीन विवाह किए और उस उनमें दूसरा विवाह जो किए थे लिच्छवी के राजकुमारी चेलना से, और चेलना से पुत्र हुआ था अजात शत्रु। अजात शत्रु ने उसे चार सौ बिरानवे बीसी में उनकी हत्या कर दी। हत्या करने के बाद खुद सिंहासन पर बैठे और काफ़ी आक्रामक क्षेत्र विस्तार के लिए आक्रामक रूप, रूप अपनाए और कौशल और वैशाली पर आक्रमण कर उसे जीत कर अपने मगध क्षेत्र में, क्षेत्र में मिला लिए। और देखे कि अवंती से खतरा है तो अवंती को क्या किए, से बचने के लिए राजगीर को किला बंद कर दिए। फिर उनके ही पुत्र उदयन ने उनका हत्या कर दिया 460 बीसी में और खुद सिंहासन पर बैठ गए और वो राजधानी को पाटलिपुत्र बदल दिए। पाटलिपुत्र गंगा और सोन नदी के संगम स्थान पर है। और इसके बाद यदि इन शासन का अंतिम शासक देखें तो वो कौन थे, नागदर्शक थे। तो I hope, हम आशा करते हैं कि आप ये समझ गए होंगे और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।